Hey guys, what's up? आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे ELSS funds के बारे में, यानी Equity Linked Savings Scheme। तो basically equity linked saving scheme funds जो होते हैं वो एक तरह के mutual funds ही होते हैं जिनमें आप पैसा इन्वेस्ट करते हो और आपको पैसा इन्वेस्ट करने के लिए टैक्स के benefits भी मिलते हैं। अब ये tax benefits कैसे मिलते हैं, कैसे ये बाकी फंड्स के कंपैरिजन में कंपैरेटिवली थोड़ा सा बेटर हो सकता है, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। Welcome to Fintax by Nishant. Welcome to the video. Let's get started. ELSS funds में चार कैरेक्टर्स यहां पर निकल कर आ रहे हैं। E L S S. E stands for equity, L stands for linked, S stands for savings and S, S stands for scheme, right? ये जो पहला E और L है ना, इक्विटी लिंक्ड, इसका मतलब क्या है कि ये mutual funds प्राइमरीली इक्विटी में पैसा लगाते हैं। हम लोगों ने mutual funds वाली वीडियो में बात की थी कि अलग-अलग टाइप के mutual funds होते हैं, राइट? जो इक्विटी में पैसा लगाते हैं वो इक्विटी mutual funds, कुछ डेट में लगाते हैं डेट mutual funds, कुछ मिक्सचर करके लगाते हैं वो हाइब्रिड mutual funds हो गए। तो ये वाले जो फंड्स हैं प्राइमरीली इक्विटी में लगाते हैं और इसीलिए ये इक्विटी फंड्स कहलाते हैं, राइट? सेविंग स्कीम का क्या मतलब है? जितना भी पैसा आप इसमें इन्वेस्ट करते हो ना, उसका आपको डिडक्शन मिल जाता है under section 80C of the Income Tax Act 1961। लेकिन ये डिडक्शन आपको सिर्फ ओल्ड स्कीम ऑफ टैक्सेशन में मिलता है। टैक्सेशन की दो स्कीम्स चलती हैं, ओल्ड स्कीम और new scheme. New scheme default scheme हो चुकी है और ओल्ड स्कीम के लिए आपको ऑप्ट करना होता है। तो अगर आप ओल्ड स्कीम के लिए ऑप्ट करते हो तो ELSS funds में आपने जितना भी पैसा लगाया उसका आपको डिडक्शन मिल जाता है under section 80C till 1.5 lakh rupees. वो 80C की लिमिट है, उसके बारे में भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे, राइट? ELSS funds में इन्वेस्ट करने का पूरा तरीका, सारी चीजें मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली बताऊंगा। आओ क्विकली बात करते हैं ELSS funds के बाकी benefits के बारे में, राइट? तो सबसे पहली बात तो क्योंकि ये एक म्यूचुअल फंड है तो यहां पर आपको mutual funds वाला रिटर्न मिलता है, इक्विटी वाला रिटर्न मिलता है, और इक्विटी वाला रिटर्न के साथ-साथ आपकी टैक्स सेविंग भी हो जाती है। तो आप टैक्स प्लानिंग के साथ-साथ वेल्थ जनरेशन भी कर सकते हो, राइट? दूसरा डाइवर्सिफिकेशन, क्योंकि इक्विटी फंड है तो वो अलग-अलग टाइप की कंपनीज में पैसा लगाएगा। अगर अलग-अलग टाइप की कंपनीज में पैसा लगाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा across different sectors of the economy. और तीसरा, इसमें आपको tax benefits तो मिलते ही हैं, ठीक है। तो Section 80C के अंदर इसमें आपको tax benefits मिलते हैं। Let's talk about tax benefits of ELSS funds in a little more detail, ठीक है। सबसे पहला बेनिफिट मैंने आपको बताया Section 80C के रिडक्शन का, राइट? तो सपोज आपकी टोटल इनकम जो है वो 10 लाख रुपए की है। अब आपने अगर इसमें से 1 लाख रुपए ELSS funds में इन्वेस्ट किया तो आपको Section 80C के अंदर उसका डिडक्शन मिल जाएगा और अब आपकी इनकम हो जाएगी 10 लाख माइनस 1 लाख 9 लाख रुपए। तो अब आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट होगी वो 9 लाख रुपीस के ऊपर ही होगी, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे कि ये पैसा आप 31 मार्च 2024 के अंदर अंदर इन्वेस्ट कर दो अगर आप इसका रिडक्शन क्लेम करना चाहते हो तो, राइट? तो if you want to claim deduction of this, uh, amount invested in ELSS funds under section 80C, तो आपको 31 मार्च 2024 के अंदर अंदर इसमें पैसा इन्वेस्ट कर देना चाहिए, दूसरी बात, जो भी आप इससे आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है, जो भी इससे आपको प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट पर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स के बेसिस पर टैक्सेशन किया जाता है। अब ये क्यों होता है इसका मैं आपको रीजन बताता हूं। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स आपके तभी होते हैं अगर आप इसको 12 महीने से बाद में बेचते हो, ठीक है। आपने सपोज आज इन्वेस्ट किया, आज आपने इसकी यूनिट्स खरीदी, अब आज से 12 महीने के बाद यानी एक साल के बाद अगर आप इसको बेचोगे तो जो भी प्रॉफिट आएगा उसको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स कहा जाता है। वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स 1 लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट होता है और उसके ऊपर जो भी आप कमाओगे उस पर आपको सिर्फ 10% के रेट से टैक्स देना होगा। सर अगर हम जल्दी बेचें तो? <laughs> अगर जल्दी बेचते हैं तो थोड़ा सा पंगा है। क्या पंगा है? ELSS funds में 3 साल का मैंडेटरी लॉक इन पीरियड है, ठीक है। अभी हम benefits के बारे में बात कर रहे हैं, राइट, अभी हम benefits के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये लॉक इन पीरियड थोड़ा सा अजीब सा नहीं लग रहा कि यार ये बेनिफिट के बीच में ये अचानक से लॉक इन पीरियड की बात कहां से आ गई? मैं आपको बताता हूं कि क्यों लॉक इन पीरियड एक बेनिफिट भी है और एक डिसएडवांटेज भी है, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो। ELSS funds में जो भी आप पैसा लगाते हो उस पर 3 साल का लॉक इन पीरियड होता है। 3 साल के लॉक इन पीरियड का मतलब यह है कि आप 3 साल के अंदर अंदर लगाए हुए पैसे को विथड्रॉ नहीं कर सकते। अगर आपने इसको विथड्रॉ किया तो जो भी आपको tax benefits मिले थे, यानी 80C का रिडक्शन आपने जो भी क्लेम किया था वो लैप्स हो जाएगा और वो सारा पैसा आपका उस साल टैक्सेबल होगा जिस साल आपने इसमें से विथड्रॉ किया। लेकिन अगर आपने 3 साल के बाद विथड्रॉ किया तो फिर ये कोई पंगा नहीं होगा, आप आराम से अपना long term capital gain enjoy कर सकते हो, ठीक है। ये हो गए आपके benefits, राइट। अब हम लोग बात करते हैं इससे एसोसिएटेड कुछ कुछ risks के बारे में। अभी मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली लेकर दिखाऊंगा, ले जाकर दिखाऊंगा ग्रो की वेबसाइट पर कि कैसे आप लोग सर्च कर सकते हो, कैसे आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, एवरीथिंग हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं, right. So we done with the benefits, we done with the tax benefits, let's talk about the risks associated with ELSS funds. देखो, सबसे पहला है मार्केट रिस्क। ये ELSS funds जो अभी जो भी अपना पैसा है कहां लगाते हैं? इक्विटी कंपनीज में लगाते हैं, ठीक है, कंपनीज में लगाते हैं, इक्विटी मार्केट में लगाते हैं। और आपको पता है इक्विटी मार्केट काफी ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाता रहता है, तो अगर इक्विटी मार्केट नीचे गया तो ELSS funds में आपका लगा हुआ पैसा भी नीचे जा सकता है। दूसरा जो प्रॉब्लमैटिक चीज है वो है लॉक इन पीरियड। 3 साल का जो लॉक इन पीरियड है उसके बीच में अगर आपको कभी भी पैसे की जरूरत पड़ गई, आप निकाल तो सकते हो, लेकिन अगर आपने निकाल लिया तो आपके tax benefits खत्म हो जाएंगे, आपको टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा। 3 साल के अंदर अंदर आप इसमें से पैसा नहीं निकाल पाओगे। और तीसरा है मार्केट वॉलेटिलिटी, राइट। हो सकता है 3 साल के बाद, देखो Mutual Funds में एक बड़ी सही सी चीज है कि आपको लॉन्ग टर्म में अगर आप देखोगे तो आपको अच्छा खासा बेनिफिट दिखाई देगा, ठीक है, लेकिन शॉर्ट टर्म ऑसिलेशंस को, शॉर्ट टर्म वॉलेटिलिटी को आपको इग्नोर करते हुए चलना होगा। तो मान लो कभी आपका मन करे कि मैं इसको निकाल लूं पैसे को, 3 साल से ऊपर भी हो चुका है, कोई टैक्स की तरफ से पंगा नहीं आने वाला है, लेकिन अगर उस समय मार्केट ऊपर नीचे चल रहा होगा तो आपको लगेगा कि यार थोड़ा सा और रुक जाता हूं और ऊपर मार्केट जाए तब मैं इसको निकालूंगा, राइट। नाउ आप किस तरह से एक करेक्ट ELSS fund को चूज कर सकते हो, तो इसके लिए चार की पॉइंट्स हैं, ठीक है। अब इन चारों की पॉइंट्स को मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग देख सकते हो। सबसे पहली बात, you have to do the performance analysis of the ELSS funds, ठीक है। चलो बहुत बातें हो गई, let me actually take you to Groww's website now, ठीक है। ये ग्रो की वेबसाइट है, ये ग्रो की वेबसाइट का होम पेज आप लोग यहां पर देख सकते हो। हम लोग यहां पर सिंपली सर्च करेंगे ELSS, ठीक है। और जैसे ही मैंने यहां पर ELSS type किया, जितने भी अलग-अलग टाइप के फंड्स हैं वो सारे के सारे आप लोगों को यहां पर दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। चलो मैं काम करता हूं, क्वांट ELSS पे आता हूं, मैं क्वांट ELSS पर आता हूं and let's look at this now, ठीक है। अब ये quant ELSS tax saver fund direct growth है, आप देख सकते हो, इक्विटी है, ELSS है, very high risk. Why very high risk? तो देखो इसमें ना बहुत ज्यादा डरने की बात नहीं है। जो हम लोगों ने LAZY Way of Investing वाली वीडियो में, बाय the way अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो लिंक में, अब तो उसका डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। LAZY Way of Investing वाली वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि इंडेक्स फंड्स में आप डाल सकते हो पैसा, and they seemed very risk free kind of, uh, funds, right. लेकिन अगर आप इसकी कैटेगरी में जाओगे ना तो ये वहां पर भी वेरी हाई रिस्क की कैटेगरी में ही रहेगा। वाई? क्योंकि अगर कोई भी फंड, कोई भी म्यूचुअल फंड इक्विटी में पैसा डालता है ना, तो उसको कैटेगराइज ही वेरी हाई रिस्क की तरह से किया जाता है। और ये ELSS funds तो पूरा इक्विटी में डाल रहे हैं, तो इसको वेरी हाई रिस्क की कैटेगरी में डाला गया है, इससे बहुत ज्यादा डरने की बात नहीं है, ठीक है। अब आप इसकी हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस देखो, तीन साल का एनुअलाइज्ड रिटर्न 32.90% है, पांच साल का एनुअलाइज्ड रिटर्न 30.66% है। और अगर आप ऑल पर क्लिक करो तो यहां से आप देख सकते हो कि सेवेंथ जनवरी 2013 से लेकर आज तक का, यानी एट्थ जनवरी, नाइन्थ जनवरी 2024 तक का जो रिटर्न है वो है 22.25%, ठीक है। निफ्टी 50 में कितना देखा था हमने? 12-13% का देखा था। यहां कितना देख रहे हैं हम लोग? 22.25% का रिटर्न देख रहे हैं पिछले 10 सालों का, ठीक है। मिनिमम एसआईपी अमाउंट यहां पर 500 रुपए है, रेटिंग इसकी 5 स्टार है, 6416 करोड़ रुपया इस फंड में लगा हुआ है। एक और बढ़िया चीज है रिटर्न कैलकुलेटर, आप इसमें देख सकते हो कि अगर आप मंथली एसआईपी करते हैं इसमें 5000 रुपए की पर मंथ, 5 सालों में आपका पैसा कितना हो चुका होता, तो आपने टोटल तीन लाख, तीन लाख रुपए लगाया होता और आपका जो टोटल पैसा है वो छह चौंतीस छह उनहत्तर उनसठ बन चुका होता, ठीक है। तो आपके टोटल रिटर्न्स 111.55% हो जाते, लेकिन अगर एनुअलाइज्ड रिटर्न देखो कि ऑन एन एवरेज हर साल आपको कितना मिल रहा है, तो वो 30.66% का आपको ऑन एन एवरेज हर साल का रिटर्न दिखाई देता, ठीक है। अब इस फंड में कौन-कौन सी होल्डिंग्स हैं वो भी आप लोग यहां पर देख सकते हो कि किस-किस कंपनी में पैसा लगा हुआ है। इक्विटी सेक्टर का एलोकेशन आप लोग यहां पर देख सकते हो, ठीक है, किस अलग-अलग सेक्टर में है। और ये है कुछ इसके एडवांस्ड रेशियोज। इन रेशियोज के बारे में आप चाहो तो यहां से पढ़ सकते हो, बट हम लोग डिटेल में एक अलग वीडियो में बनाऊंगा इसके लिए, ठीक है। तो मैं इसके लिए एक डिटेल वीडियो बाद में बनाऊंगा कि जो म्यूचुअल फंड के रेशियोज होते हैं वो किस तरह से आप लोग उनको समझ के इंटरप्रेट कर सकते हो, राइट। अब आप यहां पर देखो Returns and rankings, annualised returns से ही कंपैरिजन करने का मतलब है, एब्सोल्यूट रिटर्न्स से कोई मतलब नहीं है। एनुअलाइज्ड रिटर्न्स अगर आप देखोगे तो इस फंड के रिटर्न्स जो हम लोगों ने फंड ओपन किया हुआ है, इसके पांच साल के एनुअलाइज्ड रिटर्न्स हैं 30.7%। लेकिन अगर आप ELSS fund, ELS equity ELSS की कैटेगरी के रिटर्न्स देखोगे ना, अगर आप कैटेगरी का एवरेज रिटर्न देखोगे तो वो आपको दिखाई देगा सिर्फ 17%। तो अगर पांच साल के एवरेज रिटर्न के कंपैरिजन में हम लोग बात करें तो क्वांट ने बाकी पूरी कैटेगरी से बेटर परफॉर्म किया हुआ है। ठीक है, ये भी आप देख सकते हो। और दूसरी चीज, आप बाकी ELSS funds के साथ कंपैरिजन यहां पर कर सकते हो। ठीक है, जैसे ये हमारा क्वांट है, ठीक है, this is our quant, Bandhan ELSS fund, Parag Parikh, Kotak, Canara Robeco, अलग अलग टाइप की ELSS fund से आप यहां पर अपना कंपैरिजन देख सकते हो कि एक साल और तीन साल के रिटर्न्स कैसे कैसे आए हुए हैं। ठीक है, एक्सपेंस रेशियो 0.76% है, वो भी यू कैन सी कि अलग अलग किसी भी अगर म्यूचुअल फंड का आपको एक्सपेंस रेशियो देखना है तो वो आप यहां से देख ही सकते हो। एग्जिट लोड निल है। पहली बात तो एग्जिट लोड होता क्या है, ठीक है, तो एग्जिट लोड यूजुअली जब आप किसी म्यूचुअल फंड में पैसा डालते हो ना, तो वो म्यूचुअल फंड कहता है कि अगर आपने इस पर्टिकुलर पीरियड से पहले पैसा निकाल लिया तो हम आपसे इतने चार्जेस लेंगे, तो वो होता है एग्जिट लोड। यहां ऑलरेडी तीन साल का लॉक इन पीरियड है, आप पैसा उससे पहले निकाल ही नहीं सकते, तो एग्जिट लोड यहां पर निल है। स्टैम्प ड्यूटी ये लगी हुई है। टैक्स इंप्लीकेशंस आप देख सकते हो, अगर आपने एक साल से पैसे, पहले पैसा निकाल लिया तो 15% के रेट से टैक्सेबिलिटी होगी, क्योंकि वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा। और अगर आपने एक साल बाद निकाला तो आपको एलटीसीजी यानी long term capital gains tax देना होगा only at the rate of 10% एक लाख के ऊपर के गेन्स वाला। अब फंड के मैनेजमेंट को आप देख सकते हो कौन कौन संभाल रहा है, ठीक है, तो फंड मैनेजर्स के बारे में आप यहां पर इंफॉर्मेशन देख सकते हो और जो भी है इनकी क्वालिफिकेशंस वगैरह वगैरह, all you can see here. ठीक है, <coughs> ये प्रोज एंड कॉन्स भी हैं, यहां पर आप कंपैरिजन कर सकते हो, बाकी आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हो। ठीक है, चलो आ जाते हैं वापस। तो सबसे पहले हम लोगों ने परफॉर्मेंस एनालिसिस के बारे में बात की, फंड मैनेजर एक्सपर्टीज। तो जैसे मैंने आप लोगों को दिखाया कि आप फंड में देख सकते हो कि कौन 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 इसके मैनेजर्स हैं, उन मैनेजर्स के बारे में आप पढ़ सकते हो कि उनकी हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस कैसी रही है, ये मैनेजर्स पहले कहां कहां इन्वॉल्व थे, कैसा कैसा इन, इनकी वजह से फंड्स में परफॉर्मेंस आया वगैरह वगैरह। Expense ratio you can check, वो भी मैं आप लोगों को दिखा चुका हूं। एंड फाइनली पीयर कंपैरिजन, तो पीयर कंपैरिजन मतलब सिमिलर ELSS funds ने कैसा कैसा रिटर्न दिया है वो भी मैं आप लोगों को दिखा चुका हूं। ठीक, आओ सर अभी हम क्या कर सकते हैं, तो मैं आप लोगों को अभी मोस्ट प्रॉमिसिंग ELSS funds दिखाने जा रहा हूं on the basis of one year, three year and five year returns. तो ये है आपके सामने मोस्ट प्रॉमिसिंग ELSS funds. ठीक है, ये जितने भी ELSS funds हैं इनमें 75% से ज्यादा पैसा लार्ज कैप स्टॉक्स में गया हुआ है, तो ये कंपैरेटिवली सेफर भी है।
ठीक है, लार्ज कैप जो कंपनीज होती हैं वो कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा सेफ होती हैं as compare to mid cap और स्मॉल कैप कंपनीज। ठीक है, क्योंकि लार्ज कैप कंपनीज की एक हिस्ट्री होती है, लंबे समय से वो वहां पर चल रही हैं, तभी वो लार्ज कैप है, जैसे रिलायंस, टीसीएस, आईटीसी वगैरह। तो all these are large cap companies, right. तो जैसे हम लोगों ने अभी देखा भी कि quant ELSS tax saver fund Reliance में भी पैसा डाल रहा है, राइट। तो इनमें, इन फंड्स में क्या है, इक्विटी में तो पैसा है, लेकिन टोटल इक्विटी में जितना भी पैसा है उसमें 75% से ज्यादा लार्ज कैप स्टॉक्स में पैसा पड़ा हुआ है। ठीक है, तो ये सेफर भी हैं और आप इनके रिटर्न्स भी देख सकते हो। तो आप इन फंड्स को एक बार के लिए कंसिडर कर सकते हो, राइट। अगर हम ELSS funds का कंपैरिजन बाकी टैक्स सेविंग इन्वेस्टमेंट्स के, अ, इन्वेस्टमेंट से करें, जैसे फिक्स्ड डिपॉजिट्स हो गया या, अ, एनएससी सर्टिफिकेट्स हो गया वगैरह वगैरह, तो आओ देखते हैं यहां पर। सबसे पहली बात तो ELSS funds बाकी टैक्स सेविंग ऑप्शंस के कंपैरिजन में ज्यादा रिटर्न देते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि ELSS है, इक्विटी, अ, से इसका डायरेक्ट कनेक्शन है, तो इक्विटी में डेफिनेटली रिटर्न पोटेंशियल ज्यादा होता है। ठीक है, यहां पर आपको टैक्स बेनिफिट के साथ साथ वेल्थ क्रिएशन का भी मौका मिलता है। ठीक है, अगर आप ऐसे ही नॉर्मली पीपीएफ वगैरह में इन्वेस्ट करते हो या, अ, टैक्स सेविंग एफडी में करते हो या एनएससी सर्टिफिकेट्स में करते हो, तो आपको वहां पर जो रिटर्न्स है ना वो थोड़े से कम मिलते हैं। तो आपकी टैक्स सेविंग तो हो जाती है, लेकिन वेल्थ ज्यादा आप क्रिएट नहीं कर पाते हो। लेकिन ये ELSS funds के, अ, ELSS funds में आपकी टैक्स सेविंग भी हो रही है और आपका वेल्थ क्रिएशन भी हो रहा है। And finally equity exposure, equity exposure से आपके रिटर्न्स ज्यादा होते हैं। कंक्लूड करते हैं ELSS funds में हम लोगों ने क्या-क्या बात की। सबसे पहले तो हम लोगों ने टैक्स बेनिफिट्स के बारे में बात की कि आपको 80C के अंदर 1.5 लाख रुपीस का रिडक्शन मिल जाता है under old scheme of taxation. फिर हमने इक्विटी एक्सपोजर के बारे में बात की कि आप ELSS funds में अगर पैसा इन्वेस्ट करोगे तो इक्विटी में एक्सपोजर मिलेगा, रिटर्न पोटेंशियल ज्यादा हो जाएगा। और फाइनली इसका रिस्क रिटर्न पोटेंशियल भी वैसा ही है कि एक बैलेंस्ड अपॉर्चुनिटी आपके लिए प्रोवाइड करता है। ठीक है, With that, we come to an end of today's video. I hope this ELSS वाली video was helpful for all of you. If yes, please video को like कर दो, channel को subscribe कर दो, and you should never stop learning. For the stock market blogs, you can visit my website www.kumarnishant.com. Instagram पे fintaxbynishant you can follow, and YouTube पे इस channel को आप लोग subscribe कर सकते हो. Mondays, Wednesdays, Fridays, 9 p.m. without fail. See you in the next video. Comment करके जरूर बताना आप लोगों को ये वाली वीडियो कैसी लगी। If there's something else that you want to learn, if there's something, uh, अगर आपको इस वीडियो में कुछ डाउट्स हैं, आपने कुछ और एक्सप्लोर किया, तो do comment down below and I'll make separate videos on that. Thank you.